हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल सिविल बाबा जी में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं कि हम लोग कैसे फुटिंग का layout करते हैं, कैसे अपना foundation, कैसे जो कॉलम होता है, इन सारे का चीज़ों का कैसे हम लोग ग्राउंड पे अकॉर्डिंग टू ड्राइंग हम लोग layout करते हैं, वो सब चीज़ आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सो दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, लास्ट तक बने रहें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें दिखाना चाहता हूँ, जैसे कि आ, ये जो दिख रहे हैं ये गाइड पिलर हैं हमारे, जो foundation के इन जो अपोजिट साइड में बने हुए हैं। तो इसका layout बताने से पहले मैं आपको एक थ्योरी बताना चाहता हूँ, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये जो layout है वो समझ में आए। तो आइए पहले मैं आप लोग को थ्योरी समझा देता हूँ।
अगर मैं बात करूँ layout के थ्योरी की, तो जैसे कि ये आप देख रहे हैं ये एक foundation है इसका, और ये हमारा बीच वाला सेंटर वाला जो कॉलम है। अब इसका आपको layout करना है तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहला काम जो होता है हमारा गाइड पिलर का। ये जो आप देख रहे हैं गाइड पिलर बने हुए हैं, ये ईंटे का गाइड पिलर बना हुआ है, इसको मैं दिखा दूंगा आपको साइड से भी। तो गाइड पिलर सबसे पहले इस फुटिंग के चारों तरफ हम लोग बना लेते हैं, और गाइड पिलर पे हम लोग क्या करते हैं, मार्किंग कर लेते हैं, सेंटर मार्किंग, ठीक है। इस गाइड पिलर पे भी और इस गाइड पिलर पे भी सेंटर मार्किंग कर लेंगे, ठीक। उसके बाद क्या करते हैं कि एक धागा लेके, धागा जो होता है इस मार्किंग से लेके इस मार्किंग पे धागा डाल देते हैं, ये धागा लाइन हमारा स्ट्रेट हो गया। दूसरा क्या करते हैं, इस पिलर से भी और इस गाइड पिलर से भी हमें धागा क्रॉस कर लेंगे, तो इससे हमारा ये वाला लाइन भी स्ट्रेट मिल गया। अब दोनों का जो क्रॉस पॉइंट हमारे यहाँ पे बन रहा है, ये हमारा हो जाएगा कॉलम का सेंटर, ठीक। अब उसके बाद क्या करेंगे हम, ये जो लाइन हो रही है, एक साहुल हम इस पॉइंट से गिरा देंगे नीचे, हर लाइन पे एक एक साहुल एज पे हम गिरा देंगे। अब हमारा क्या होगा, ग्राउंड के नीचे भी हमारा ये स्ट्रेट लाइन मिल जाएगा और ये हमारा स्ट्रेट लाइन मिल गया। अब ये आपका सेंटर मिल गया। सेंटर से जो अगर जो आपका कॉलम अगर जितना इधर है, ठीक है, सेंटर से अगर मान लीजिए कि पाँच सौ बाई पाँच सौ का कॉलम है तो ढाई सौ हमारा इधर जाएगा, ढाई सौ इस पॉइंट पे मार्क कर लेंगे, ढाई सौ इस पॉइंट पे, ढाई सौ इस पॉइंट पे और ढाई सौ इस पॉइंट पे, चारों पॉइंट पे हम लोग मार्क कर लिए। इस पॉइंट से अढ़ाई सौ इधर मार्क कर लिए, इस पॉइंट से अढ़ाई सौ इस पॉइंट पे मार्क कर लिए, तो हमारा इस पॉइंट पे के, हाँ, जो होगा इस पॉइंट पे हमारा तीन लाइन का मार्किंग हो जाएगा, तीन पॉइंट, एक इस कॉर्नर पे, एक हमारा यहाँ पे और एक यहाँ पे। अब इन तीनों पॉइंट को मिला के हम एक स्ट्रेट लाइन ऐसे ड्रा कर लेंगे, ठीक। सेम काम अपोजिट साइड भी करेंगे, ये भी हमारा एक स्ट्रेट लाइन हमारा ऐसे ड्रा हो जाएगा। अब ये जो इस सेंटर से, इस ये वाला जो सेंटर दिख रहा है, इस सेंटर से जो आप लोग इधर जो ढाई सौ मार्क किए हैं, उससे हम लोग ये और ये दोनों स्ट्रेट लाइन ले लेंगे। इस तरीके से हमारा कॉलम का layout.
अब देखिए, जैसा हम बताए थे कि चारों तरफ गाइड पिलर से हम लोग क्या करते हैं, धागा स्ट्रेट बांध लेते हैं। जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा है साइड पे बांधा हुआ, ये जो आपको ये जो दिख रहा है क्रॉस में, इधर आपको देखिए ये गाइड पिलर दिख रहा है कॉर्नर पे, वैसे ही हमारा चारों तरफ गाइड पिलर बने हुए हैं और जो ये क्रॉस पॉइंट है वो हमारा हो गया कॉलम का सेंटर। अब देखिए ये जो स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन से हम देखिए दूसरी डायरेक्शन में ये आपका गाइड पिलर हो गया। अब ये जो स्ट्रेट लाइन है, अब स्ट्रेट इस स्ट्रेट लाइन पे हम लोग क्या करते हैं, इस लाइन पे चारों कोने पे हम लोग क्या करते हैं, प्लम्बा वैसे गिरा लेते हैं, जैसा कि ये देख रहे हैं सामने, ये हमारा प्लम्ब का मार्किंग नीचे हो गया, इसको साहुल बोलते हैं। तो चारों लाइन के नीचे हम लोग थोड़ा मसाला रख के और अपना साहुल नीचे गिरा लेते हैं। वहाँ से क्या हो जाता है, जो हमारा लाइन जा रहा है स्ट्रेट, वो हमारा नीचे ग्राउंड में भी वही लाइन हमको मिल जाता है। तो अभी देखेंगे कि चारों तरफ साहुल गिरा के हम लोग स्ट्रेट लाइन लेंगे। तो ये आपको मैं साइड से भी दिखा दे रहा हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को आ, समझ में आए। आप कहीं जाओ layout करने तो आपको ये सारी परेशानियाँ ना हो, आपको मतलब इस चीज़ से रिलेटेड कोई दिक्कत ना हो। तो ये भी देखेंगे आप चारों तरफ जो है हमारा साहुल वाला काम हो गया है। देखें ये मार्किंग है, ये जो ऐसे ही पॉइंट हम लोग को क्या होता है मिल जाता है चारों पॉइंट पे, ठीक। अब इस पॉइंट से हम लोग कॉलम का layout करेंगे। अब देखिए ये इसे चारों ले लिया, फिर मैंने क्या किया, एक सेंटर लूँगा, ये हो गया हमारा सेंटर मार्किंग। देखिए इसके बाद हम क्या करते हैं, इसके बाद देखिए ये दोनों तरफ लाइन है, उन दोनों पे हम लोग धागा रखा और हम अपना क्रॉस करा लिए। इससे क्या हो गया, हमारा चारों तरफ हमारा लाइन मिल गया दोनों पॉइंट से। अब देखिए अब जो हमारा मिड वाला लाइन है, सेंटर लाइन, वहाँ से जो आपका कॉलम का साइज़ है, जैसे 500 का कॉलम है तो ढाई ढाई सौ दोनों तरफ जाएगा, ठीक है। तो ढाई सौ इस तरफ और ढाई सौ ये दूसरे डायरेक्शन में हम लोगों ने ये मार्क किया। तो ये जो हो गया हमारा दूसरा लाइन हो गया। देखिए ये हमारा हो गया मार्किंग। अब इस पर क्या करेंगे, देखिए ये धागा रख के एक स्ट्रेट लाइन इस पर भी हम लोग मार्क कर लेते हैं कुछ ऐसे। ये स्ट्रेट लाइन मिल गया। अब दूसरी तरफ भी हम लोगों ने स्ट्रेट लाइन कर लिया। जैसा कि मैं आपको थ्योरी में समझाया था, सेम वही प्रोसेस मैं लेके चल रहा हूँ ताकि आप लोगों को ज़्यादा समझ में आए। अब ये कर लिया, हमारा क्या सेंटर लाइन मिल गया और आउटर लाइन भी दोनों तरफ का मिल गया, ठीक। अब ये दूसरी डायरेक्शन में वहाँ से भी मैंने ढाई सौ मार्क किया और यहाँ से भी मैंने ढाई सौ ये मार्क कर लिया। अब इस पर भी मैं एक स्ट्रेट लाइन ले लूँगा। ये हमारी एक स्ट्रेट लाइन मिल गई। बस इसके अपोजिट डायरेक्शन में भी मैं यही काम करूँगा और जितनी भी ये स्क्वायर शेप जो बन रहा है इसके आउटर की लाइन होगी उसको हम लोग मिटा देंगे। ये देखिए अब ये जो पॉइंट मिल गया आपका स्क्वायर शेप में, ये आपका हो गया कॉलम, मतलब हमारा कॉलम जो है यहीं पे आना है। अब जो भी रेनफोर्समेंट होगा कॉलम का हमारा इसी के अंदर में होगा।
अपना कवर छोड़ के, ठीक। उसके बाद करने के बाद हम लोग डायगोनल चेक कर लेते हैं। जैसे कि अगर पाँच सौ बाई पाँच सौ का फुटिंग है, सात सौ डायगोनल आएगा तो ये हमारा सात सौ एम एम डायगोनल मिल रहा है, तो मतलब हमारा जो layout है वो ठीक है। अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, फुटिंग का layout करते हैं। अब देखिए फुटिंग जैसे कि हमारा मान लीजिए कि अब यहाँ पे जो है सत्रह सौ का है, तो सत्रह सौ का हम लोग सेंटर से हमारा दोनों तरफ हाफ हाफ जाएगा, तो सेंटर से इधर कितना आएगा, तो आपका आ गया साढ़े आठ सौ। तो साढ़े आठ सौ एम एम मैंने सेंटर से इधर मार्क कर लिया ऐसे। फिर दूसरी डायरेक्शन में भी हम लोगों ने ये हमारा दूसरी डायरेक्शन का भी मार्किंग हो गया। मतलब ये जो क्रॉस है इसी के अंदर हमारा जो होगा वो जाल फुटिंग मेश जो होगा वो आएगा। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, layout कर लेते हैं। layout के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, इसका रेनफोर्समेंट इसी के अंडर में, मतलब इसी के बीचों बीच हमारा रेनफोर्समेंट होना है। कॉलम का layout हो गया, हमारा फुटिंग का जो जाल बनना है उसका layout हो गया। layout होने के बाद हम लोग क्या करते हैं, कुछ इस तरीके से अपना जो रेनफोर्समेंट होता है इस पर ड्राइंग हम लोग बांध देते हैं। रेनफोर्समेंट करने के बाद शटरिंग किए, शटरिंग के बाद हमारा जो नेक्स्ट होता है इसकी कास्टिंग कर लेते हैं। इसको कर कॉलम का सरिया खड़ा करने के बाद कॉलम के सरिये का भी हम लोग साउंड कर लेते हैं ज़्यादा एक्यूरेसी के लिए। अब ये जो आप देख रहे हैं एक बांस के थ्रू सपोर्ट दे दिया गया है कि हमारा कॉलम जो है वो मूव ना हो। अब ये यही है गाइड पिलर जो हम लोगों ने बनवाया है। ये मार्किंग देखेंगे कुछ ऐसे हम लोगों ने सेंटर मार्क इस पर कर लिया है। इसी के थ्रू हम लोग जो धागा बांधे थे इसी से रिलेटेड हम लोग धागा बांधते थे। दूसरी डायरेक्शन में भी सेम है, ये आप देखेंगे। ये देखिए कुछ ऐसा मार्किंग जो होता है हमारा गाइड पिलर्स का होता है, जिसको हम लोग आम भाषा में भुर्जी भी बोलते हैं। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, कास्टिंग करवा देंगे। कास्टिंग के बाद हमारा जो होगा foundation कुछ इस तरीके से दिखेगा। मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी अगर दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो।